नमस्कार दोस्तों, tricky guru amit gupta के यूट्यूब चैनल में आज आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आ गया हूं फिर से UPSSSC PET की परीक्षा को ध्यान में रखते हुए पूरे रीजनिंग का निचोड़ वाला वीडियो। ये एक टाइम बम की तरह है जो एकदम आपकी परीक्षा के ठीक टाइम से पहले विस्फोट हो रहा है इसका, यानी इसके माध्यम से आप अपने कॉन्फिडेंस बहुत हद तक वृद्धि कर सकते हैं आज के इस वीडियो को देख के, और अपने जो पांच अंक रीजनिंग के हैं उसे आप फिक्स कर सकते हैं। तो सभी तरीके के इसमें एक एक दो दो प्रश्नों को लिया गया जो जो आपके सिलेबस का रीजनिंग का हिस्सा है। तो इन सभी प्रश्नों को सॉल्व करके आप अपने कॉन्फिडेंस को बढ़ा लीजिए। तो चलिए देखते हैं पहला प्रश्न। तो पहला प्रश्न है छोटा बड़ा से संबंधित, लिखा है पी क्यू आर एस और टी की अलग अलग लंबाइयां हैं। आर जो है, आर जो है टी से लंबा है। देखिए फिर से पढ़ के, आर जो है, बात किसकी चल रही है, आर की। आर जो है टी से लंबा है, इसलिए हमने टी से ऊपर बना दिया। परंतु परंतु किंतु लेकिन से वाक्य जोड़े, यानी कि अभी बात किसकी हो रही है, आर ही की बात हो रही है। आर जो है टी से लंबा है, लेकिन यही आर, लेकिन कहे तो यानी पिछले लाइन में जिसको लंबा कहा है अगले लाइन में जाता उसको छोटा कहता है। अगले लाइन में अगर किसी को छोटा करे तो किंतु परंतु के बाद उसी को लंबा बोलता है किसी और से। तो आर टी से लंबा है, लेकिन यही आर पी से छोटा है, तो पी ऊपर बना दीजिए, ये छोटा हो जाएगा। आर टी से लंबा हो गया और पी से छोटा हो गया। अब कह रहा है एस क्यू से लंबा है, तो इसमें एस और क्यू कहीं नहीं है, इसलिए हमें पता नहीं चलेगा कि नीचे रखें कि ऊपर रखें, तो हम लोग चाहें तो अलग बना सकते हैं। एस जो है किससे लंबा है, क्यू से। अब कहानी किसकी है, एस की है। देखिए बात कर, किसकी कर रहा है, ज्यादातर शुरू वाले की ही बात करता है, शुरू वाले नाम की। तो एस क्यू से क्या है, लंबा है, बात चली एस की। तो अगली लाइन में परंतु का है, यानी कि इसी एस के बारे में बात करेगा। एस क्यू से लंबा है परंतु टी से छोटा है, कौन, तो यही एस। फिर से चेक कर लीजिए, एस क्यू से लंबा है लेकिन यही एस टी से छोटा है। अब इसको हम लोग फिट करना चाहते हैं, इसमें कैसे होगा, तो ये दिखा रहा है कि टी के नीचे एस, एस के नीचे क्यू होगा, तो टी के नीचे एस और एस के नीचे क्यू होगा, तो हमने ऐसे ही इसको लिख दिया। अब पूछ रहा है सबसे लंबा कौन है, तो सबसे लंबा पता चल गया आपको कि पी है, यानी हमारा आंसर है सी, जो कि आपको अगले स्लाइड में देखने को मिल जाएगा। देखिए आंसर है सी। अगला प्रश्न रैंकिंग से, तिहत्तर बच्चों की एक कक्षा में अनुजा का स्थान ऊपर से तेईसवां है, तो उसका नीचे से स्थिति क्या होगी। और ये एक लेटेस्ट परीक्षा में पूछे गए सारे प्रश्नों को यहाँ पर लिया गया है। तो नीचे से स्थिति, नीचे से कहिए या अंत से कहिए, अनुजा का ऊपर से स्थान कहिए चाहे प्रारंभ से कहिए, कुल मिला के नीचे से स्थान पूछ रहा है, तो नीचे से स्थान बराबर होता है, कहा जाए तो कुल स्थान माइनस ऊपर से स्थान और प्लस ट्रिक में है एक, तो नीचे से स्थान बराबर कुल स्थान कितना है, तो तिहत्तर बच्चों की कक्षा में, यानी कि टोटल बच्चे तिहत्तर हैं, टोटल बच्चे हैं तिहत्तर। अब माइनस ऊपर से स्थान, ऊपर से स्थान है तेईसवां, तो हम यहां पर लिख लेते हैं तेईस और ट्रिक में है प्लस एक। थोड़ा सा मुझे डार्क चलाना पड़ता है क्योंकि ये गाढ़ा चलता नहीं है। तो अब तिहत्तर में से तेईस निकालना, तीन में से तीन निकला जीरो और सात में से दो निकला पांच, यानी कि पचास और इधर प्लस एक, तो पचास और एक हो जाएगा हमारा इक्यावन, जो कि विकल्प डी में है। हमारा आंसर हो जाता है विकल्प डी। अगला प्रश्न देखते हैं, मान लीजिए ए बी की बेटी, यानी कि संबंध से संबंधित, आपके टॉपिक में लिखा हुआ है, आपके सिलेबस में लिखा हुआ संबंध, संबंध यानी रक्त संबंध। तो यहां पर हम लोग देखते हैं, लिखा है मान लीजिए, कहां बनाए, यहां पर बना देते हैं। मान लीजिए ए जो है, मान लीजिए ए जो है क्या है, शुरू के लिए लास्ट में होता है। ए जो है बेटी है, बेटी का मतलब एक पीढ़ी नीचे, और बेटी का मतलब माइनस से दर्शाते हैं, बेटे को यानी प्लस से दर्शाते हैं। किसकी बेटी है, बी की। एक पीढ़ी नीचे, इसलिए हम लोग ए को एक पीढ़ी नीचे लग दी। ए बेटी है तो एक पीढ़ी नीचे किससे, तो बी से। बी बेटी है यानी बी अब एक पीढ़ी नीचे रहेगी किससे, सी से। कह रहा बी बेटी है किसकी, सी की। बी बेटी है यानी माइनस फिर हो गया। सी डी का भाई है, भाई कौन है, सी, लास्ट में लिखा भाई है, यानी सी भाई है, यानी कि पुरुष है, पुरुष का मतलब प्लस से दर्शाते हैं, किसका, डी का। तो भाई अपनी ही पीढ़ी में यानी अगल बगल लिखते हैं। अब डी क्या है, बहन है कि भाई आगे क्लियर होगा। डी मां है यानी पता चल गया माइनस है, और मां है यानी एक पीढ़ी ऊपर है, किससे, ई से, ई से। अब पूछ जा रहा है कि यदि ई मादा हो यानी कि ई अगर माइनस हो, महिला हो, तो ए ई से कैसे संबंधित है, किसका किसका संबंध पूछ रहा है, ई का ए से, यानी इन दोनों में क्या रिलेशन है। इसी तरह समझ में आ रहा है, एक पीढ़ी ऊपर एक पीढ़ी नीचे वाला संबंध होना चाहिए। तो इतना कंफर्म है कि भाई नहीं होगा, इतना कंफर्म है कि बहन नहीं होगा, क्योंकि ये बहन और भाई अपने ही पीढ़ी में होते हैं, जबकि ये एक पीढ़ी ऊपर एक पीढ़ी नीचे है। इतना तो कंफर्म है कि ए और बी में से हमारा आंसर होगा। तो यहां पर अगर विकल्प से ही अगर हमको टिक करना हो तो ये भी माइनस है, ये भी माइनस है, तो भतीजा तो हो ही नहीं सकता, हमारा आंसर हो गया बी भतीजी। वैसे अगर विकल्प में कोई ऐसा एक पीढ़ी ऊपर या नीचे वाला स्त्रीलिंग दिया भी होता तो देखिए हम लोग कैसे टिक करते हैं। तो देखिए ये इससे एक पीढ़ी ऊपर है, यानी ये इसकी क्या है, मां है, ई की मां डी है, यानी ये इसकी मां है, और मां का भाई यानी ये इसका मामा है, और मामा की लड़की ये क्या है, ममेरी ममेरी क्या है? बहन है, या ममेरी बहन या कुछ समय के लिए उसको बस बहन समझिए। और बहन की लड़की, बहन की लड़की को कहते हैं भतीज। यानी कि पूरा पूरा भी रिजल्ट हम लोग ला सकते हैं और ट्रिकी तरीके से भी जैसे मैंने अभी बताया वैसे भी आंसर लाया जा सकता है कभी कभी। आंसर हो गया बी। फिर रक्त संबंध से ही प्रश्न एक और मैंने लिया है, ये इशारा करने वाला प्रश्न भी मैंने एक ले लिया है। ई ने कहने वाला कौन है? ई। ई ने एफ से कहा, ई ने एफ से कहा आप, ई ने एफ से कहा आप, आपका मतलब एफ। ई ने एफ से कहा आप, आपका मतलब एफ, यानी कि जो भी रिलेशन होगा एफ के लिए बताया जाएगा, एफ के लिए आंसर आएगा। ई ने एफ से कहा, क्या कहा? आप, आपका मतलब एफ, मेरे, मेरे के जगह पे हमेशा वाक्य को कहने वाला आता है, यानी ई वाक्य को कह रहा है, यानी ई। ई ने एफ से कहा आप मेरे, मेरे यानी कि ई की बात हो रही है, मेरे का मतलब ई के, मेरे यानी ई, आप यानी एफ कौन है तो लास्ट में रिजल्ट इसी के लिए आएगा। एफ कौन है तो लास्ट में जो रिजल्ट आएगा एफ के लिए आएगा, बात याद रखिएगा। मेरे यानी कि ई कह रहा है अपने लिए, मेरे यानी कि ई के बेटे, बेटे मतलब प्लस की पत्नी, यानी पति पत्नी को ऐसे दर्शाते हैं हम लोग, पत्नी के ससुर हो। किससे कह रहा है ये बात? एफ से। एफ से ही क्या कह रहा है कि आप यानी एफ मेरे, मेरे यानी ई के बेटे के पत्नी के ससुर हो, ससुर हो, इसका ससुर। तो याद रखिए पति का ससुर पत्नी का पिता होता है और पत्नी का, पत्नी का ससुर पति के पिता होते हैं। तो यहां पर पत्नी का ससुर यानी इसके पति के पिता होंगे, यानी इसके एक पिता यानी कि एक पीढ़ी ऊपर, और किसी दूसरे पर्सन की बात हो रही कि यानी यही कौन है, एफ है और ये प्लस है, यानी कि ये इसकी ये माइनस होगी, यानी ये पति पत्नी होगी, क्योंकि ये इसको पुत्र बोल रहा है और ये इसकी पिता है, यानी ये इसके ससुर है। तो रिजल्ट में क्या कर रहा है कि पूछ रहा है कि एफ ई से कैसे संबंधित है, यानी एफ और ई, तो ये पति है ये पत्नी है। तो देख लीजिए भाई वाला गलत होगा, पिता वाला गलत होगा। अब देख सकते हैं इन दोनों में एफ ई की पत्नी है, एफ पति नहीं बल्कि पति है, तो एफ ई का पति है, तो यही हमारा डी आंसर सही हो जाएगा। अगला देखिए, अलग छाटना है, कुछ करना नहीं, बस बताना अलग कौन है, तो आसानी से कोई भी बता सकता है। नींबू खट्टा, कच्चा आम है ये भी खट्टा, इमली भी खट्टा, चीनी लेकिन कभी खट्टा नहीं हो सकता है। आंसर हो गया डी। ज्यादा अपवाद लगा के नहीं सोचना चाहिए, सामान्यतः सोचना चाहिए अलग छाटने में। अब इसको भी आसानी से टिक लगाया जा सकता है। दोनों में क्या संबंध है, तो इक्कीस दूना बयालीस दुगुना है, चौबीस दूना अड़तालीस ये भी दुगुना है, सैंतीस दूना चौहत्तर ये भी दुगुना, लेकिन ये पैंतीस दूना सत्तर नहीं है, दुगुना नहीं है, इसलिए हमारा आंसर हो जाता है डी।
अलग छाटना एक और प्रश्न, अलग छाटना भी मैंने हर तरह का प्रश्न लिया है, अंक वाला, शब्द वाला, अंग्रेजी अक्षर वाला। तो ये अंग्रेजी अक्षर वाला है तो ध्यान से देखेंगे, ज्यादातर इसमें अंतर के आधार पर होता है। तो एच से जे में अंतर देखिए, एच है तो आई जे यानी कि प्लस दो, जे है तो के एल एम एन यानी कि प्लस चार, प्लस दो प्लस चार। यहां पे जे है तो के एल प्लस दो, एल है तो एम एन ओ पी यानी ये भी प्लस चार, पी है तो क्यू आर ये भी ठीक है, आर है तो एस टी यू प्लस तीन हो गया। तो यही हमारा आंसर, आगे चेक करने की जरूरत ही नहीं, क्योंकि दो में प्लस दो प्लस चार है तो इसमें प्लस दो प्लस चार होगा, चाहे तो चेक कर लीजिए। क्यू है तो आर एस प्लस दो, एस है तो टी यू वी डब्ल्यू यानी ये भी प्लस चार है, यानी हमारा आंसर हो गया सी। एक घड़ी में दो बजने पर उस घड़ी का दर्पण छवि में क्या समय होगा? दर्पण पर भी मैंने वीडियो बनाया था इससे पहले, अगर आपको कोई दिक्कत हो तो उस वीडियो को आप देख लीजिए, आराम से ऐसे प्रश्नों को सॉल्व कर लेंगे। वैसे नहीं भी जानते हैं तो जान लीजिए। दर्पण प्रतिबिंब समय पूछे कि दर्पण में इतना दिख रहा है तो वास्तव में कितना, या वास्तव में इतना दिख रहा है तो दर्पण में कितना, तो बस आपको कुछ नहीं करना है, बारह में से घटा देना है। बारह में से घटाइए, चाहे ग्यारह बज के साठ मिनट पर दिए गए समय को घटा दीजिए। तो बारह में से यहाँ पर घटाना आसान लग रहा है, जब मिनट इधर दिया रहा है तो आप ग्यारह साठ में से घटा लीजिए। तो दो, बारह में से दो निकाल देंगे तो दस हो गया, तो मुजबानी आंसर आ जाता है हमारा बी। अब देखिए कैलेंडर का भी मैंने एक प्रश्न लिया है। सत्रह मार्च 1980 को सोमवार था, तो 12 जुलाई 1980, देखिए साल वही है, सिर्फ कुछ महीनों का अंतर है, यानी कि हमारा प्रश्न है माह में दिन ज्ञात करना है, तो और माह भी एक दो नहीं कुछ माह है, तो कुछ माह का ट्रिक मैंने बताया था, जब एक माह नहीं बल्कि कुछ माह की बात हो तो कुछ माह बराबर होता है माह में बचे दिन और बटा में सात, ये ट्रिक मैंने बताया था। और सात से भाग देते समय हमेशा शेषफल पर ध्यान ले जाना चाहिए, ये ट्रिक मैंने बताया था। तो हम लोग बस ये पता चल गया कि सत्रह मार्च से हमें कहां तक बढ़ना है, सत्रह मार्च है ये, सत्रह मार्च, और इस सन तो एक ही है तो लिखने की जरूरत नहीं, उन्नीस सौ अस्सी है। और कहां तक पहुंचना है हमें, बारह जुलाई उन्नीस सौ अस्सी तक हमें पहुंचना है। तो माह में बचे दिन का मतलब सत्रह मार्च से लेके बारह जुलाई तक, सत्रह मार्च से हमें बारह जुलाई तक देखना है कि कितने माह पड़ रहे हैं, उन माहों में कितने कितने दिन बचे हैं। तो मार्च से हम लोग शुरू करेंगे, तो मार्च के बाद अप्रैल, अप्रैल के बाद ये सब रफ पे आप परीक्षा में मत लिखिएगा, आप डायरेक्ट उसका कितना दिन बचा ये डायरेक्ट लिख सकते हैं, ये मैं समझाने के लिए आपके लिए लिख रहा हूं। उसके बाद मई, उसके बाद जून, और उसके बाद ये जुलाई है ही। तो देखिए मार्च में कितना दिन बचा है, तो मार्च होता है इकतीस का, तो इकतीस में से आप सत्रह दिन निकाल दीजिए, देख लीजिए कितना दिन बचा है, चार और यहाँ दो में से एक निकला एक, यानी कि चौदह दिन बचा। यानी कि मार्च में कितना दिन बचा है? चौदह दिन। और प्लस अप्रैल में कितना महीने, इस पर भी आप जोड़ के देख सकते हैं, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल गड्ढे में आ गया, यानी तीस का, और तीस इकतीस क्रमशः आता है, जुलाई अगस्त क्रमशः इकतीस का होता है, तो मई कितने दिन का, तो इकतीस दिन का, जून तीस दिन का, और जुलाई इकतीस दिन का होता है, लेकिन बारह तारीख को ही खत्म हो गया, इसलिए आप यहाँ पे बारह लिखेंगे। वैसे और साठ करने के लिए जो ही चौदह हमें लिखने का मन था तो सात दूना के चौदह, शेषफल जीरो लिख देना चाहिए था। प्लस जहां भी तीस लिखने का मन करे कैलेंडर में आपको सात चौक अट्ठाईस और शेषफल दो लिख देना चाहिए। तीस लिखने, इकतीस जहां लिखने का मन करे वहां पे क्या लिखना चाहिए, तीन, क्योंकि सात चौक अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस, शेषफल पर ध्यान ले जाना, तीन बचेगा। सात चौक अट्ठाईस, शेषफल दो, सात एक सात, शेषफल पांच, ताकि जोड़ने में आसान हो। अब यहां पर तीन और दो पांच, पांच दो सात और सात पांच फिर बारह हो गया, तो फिर सात से कटाई तब तक जब तक कि सात या सात से कम न हो जाए। सात एक सात और शेषफल पांच, ये जो पांच आया है इसी से आपका काम है। तो यहां पर कौन सा दिन है, सोमवार, तो सोमवार दिए गए दिन में आप कितना दिन जोड़ देंगे, पांच दिन। सोमवार में पांच दिन जोड़िए, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार, यानी हमारा आंसर हो जाएगा शनिवार, जो कि विकल्प डी में। और भी ट्रिकी तरीका है तेईस लगाने का, लेकिन यहाँ पर उतना समय नहीं है कि हम आपको कोई दूसरा ट्रिकी तरीका बताएं, क्योंकि दूसरा ट्रिकी बताए तरीका बताएंगे तो काफी फिर मुझे शुरू से लास्ट तक हर एक चीज बताना पड़ेगा, वीडियो काफी लंबा हो जाएगा। अगर आप कैलेंडर के प्रश्नों में आपको कोई भी दिक्कत होती है तो कैलेंडर पर मैंने एक e book भी बनाया है, उसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप चाहें तो वहां से जाकर उसे परचेज कर सकते हैं। उसमें पूरे विस्तार से कैलेंडर का ए टू जेड बताया गया, उदाहरण दे दे के समझाया गया, परीक्षा में पूछे गए सारे प्रश्नों को सॉल्व भी कराया गया है। तो अब देखते हैं हम लोग, इसका आंसर डी है। अब देखते हैं अगला प्रश्न, ये भी कैलेंडर संबंधित है, लीप वर्ष। वीडियो में भी मैंने कई बार बताया है कि लीप वर्ष निकालने का नियम है कि चार से या चार सौ से भाग दिया जाता है, अगर भाग पूरा पूरा चला जाए तो लीप वर्ष, नहीं तो साधारण वर्ष। चार से किसको भाग देना है, किसी भी दिन वर्ष को चार ही से भाग देना है। चार सौ से भाग कब देना है, जब जिस वर्ष के लास्ट में डबल जीरो आए, जैसे उन्नीस सौ या जैसे सन दो हजार, इसके भी लास्ट में डबल जीरो है, या इक्कीस सौ, ऐसे जिसके लास्ट में डबल जीरो आए सिर्फ उसी को चार सौ से कटाना, बाकी सबको चार ही से कटा के हमें लीप वर्ष ज्ञात करना है। तो यहां पर किसी में डबल जीरो नहीं, तो यानी हमें चार से ही कटा के चेक करना है। अब चार से विभाज्यता के एक गणित का नियम यह भी है कि अगर पूरा अंक को कटाएंगे तो समय ज्यादा लगेगा, तो नियम यह है कि चार से विभाज्यता का कि अंतिम दो अंक अगर चार से कट जाए तो पूरा अंक चार से कटता है, अंतिम दो अंक चार से कट जाए तो पूरा अंक चार से जरूर कटेगा, अगर अंतिम दो अंक चार से कट जाए तो पूरा अंक चार से कटेगा, और अंतिम दो अंक चार से न कटे तो पूरा अंक चार से आप कभी भी कटा नहीं पाएंगे, यानी कि वो लीप वर्ष नहीं होगा। तो यहां पर हमें आसानी से दिख रहा है कि ये जीरो चार है, यानी चार से आराम से कट जाएगा, यानी पूरा अंक भी चार से कट जाएगा, यानी यही हमारा लीप वर्ष हो जाएगा। हमारा आंसर हो जाता है बी।
अगला प्रश्न कोडिंग डिकोडिंग से मैंने लिया है। इसको देखिए, ज्यादातर में तो आपने देखा होगा प्लस करता है, कभी-कभी माइनस करता है, कभी कभी विपरीत अक्षर के आधार पे होता है। लेकिन जब अक्षर जो है वही इसमें दिखाई दे, बस इधर का उधर हो जाए, यानी कि सब अक्षरों का स्थानांतरण किया है, स्थानांतरण के उस नियम का पता लगा के हमें आंसर तक पहुंचना होता है। या तो हम लोग एक दो तीन चार पांच नंबरिंग करके इसको आंसर लाएं, या तो दिमाग से पता कर लें कि कैसे घूम रहा है, तो डायरेक्ट वैसे भी आप कर सकते हैं। तो देखिए ध्यान से, तो बी आई आर है तो इसमें इसी को यहां से यहां उल्टा लिख दिया है, आर आई बी लिख दिया है इतने को। फिर बी ए एल है तो इसको लिख देगा एल ए बी, यानी उल्टा लिख देगा। फिर वैसे ही हम लोग करके आंसर लाएंगे तीन तीन अक्षर में। डी आई ई है तो हम लोग लिख देंगे इधर से इधर, यानी ई आई और डी। अब एस ई एल है तो हम लोग इधर से इधर लिख देंगे L E S, L E S. तो ये किस विकल्प में है? E I D, E I D इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, आगे चेक करना पड़ेगा। ई I D के बाद एल ई एस इसमें नहीं है, यानी हमारा आंसर हो जाता है D. E I D L E S, answer हो गया डी। कोडिंग डिकोडिंग सही प्रश्न है, लेकिन इसमें अक्षर को अंक में बदला गया है। तो जब ध्यान से देखिएगा, एक कोड यहां के बदले में यहां दिया है, फिर इसके बदले में ये दिया, यानी कि दो दे के फिर तीसरा पूछे तो ज्यादा उम्मीद है कि हूबहू है, ज्यादा उम्मीद है। जब एक दे के डायरेक्ट पूछे तो उम्मीद कम होता है कि हूबहू हो, हो भी सकता है, लेकिन जब दो कोड दे के एक और कोड दे के तीसरा पूछे तो ज्यादा उम्मीद है क्या होगा। मैंने इसका नाम रखा है हूबहू। हूबहू का मतलब आपको इसी में से अक्षरों का कोड खोजना है। जैसे के यहां पर है, के का हमें कोड खोजना है, तो के का मतलब के का ये के लास्ट में, तो लास्ट में क्या है दो, तो यहाँ पे दो पता चल गया। अब आई का कोड हमें पता करना है, तो आई इसमें दूसरे नंबर पे, इसमें दूसरे नंबर पे आठ है तो आठ हो गया। एन, एन कहाँ मिलेगा, इसमें नहीं है। लास्ट से दूसरा या शुरू से तीसरा, शुरू से तीसरा नौ है तो नौ लिख देंगे। अब डी का पता करना, डी पहला है, यहाँ पे पहला छह है तो छह, यानी अट्ठाईस छियानवे किसमें है, तो विकल्प सी में हमारा आंसर हो जाता है सी। तुलना द्वारा कोड, इसको कहते हैं हम लोग तुलना, तुलना द्वारा कोड, कोड। तो यहां पर हमसे पूछा गया टेस्टी, तो जो पूछा जाए उसे ही ऊपर जाकर ढूंढिए कहां है। इसमें टेस्टी नहीं लिखा है कहीं, इसमें भी टेस्टी कहीं नहीं है, इसमें टेस्टी है, तो टेस्टी किसके बदले में लिखा है, इसके बदले में ही यहां पे, यहां पे टेस्टी लिखा है। तो इतना कंफर्म है कि देखिए सोप is tasty, ये किसके बदले में, तो आठ नौ पांच। इतना कंफर्म है कि हमारा आंसर या तो आठ होगा या नौ होगा या पांच होगा। तो सरसरी निगाह से तो कभी आप तीन को कभी जमाने में टिक करना ही नहीं है, तीन तो हो ही नहीं सकता है, तुक्का बीमारी है तो तीन को कभी नहीं।
अब टेस्टी यहाँ पर है तो हमें ढूंढना है और कहाँ पे टेस्टी दिखाई दे रहा है ताकि उसमें, और मान लीजिए इस लाइन में टेस्टी है, इसमें भी टेस्टी है, तो हम लोग इधर देख लेंगे कौन सा ऐसा अंक है जो दोनों में है। इधर टेस्टी इधर टेस्टी, तो इसमें कोई अंक ऐसा होगा जो दोनों में कॉमन होगा, वही हमारा आंसर होगा। लेकिन टेस्टी यहाँ पर है और किसी में टेस्टी यहाँ भी नहीं दिखाई दे रहा है, यहाँ भी नहीं दिखाई दे रहा है, ये दिखाई दे रहा है, तो ये तो प्रश्न पूछ रहा है, इसको कुछ नहीं मानते हैं, ये तो प्रश्न पूछ रहा है, ये कहीं कोड के रूप में दिखाई नहीं दे रहा है, यानी कि टेस्टी यहाँ पर क्या है, अकेला है। इसे और भी ट्रिक से हम लोग लगा सकते हैं। एक तो तरीका यह है कि सोप का कोड हम लोग पता करें, क्योंकि सोप का कोड ऊपर मिल जाए, क्योंकि यहाँ भी सोप है और यहाँ भी सोप है। इज का कोड पता करेंगे, फिर उसके बाद इज यहाँ भी है, यहाँ भी पता चल जाएगा। तो जो बच जाएगा, अगर हमें पता चल जाए कि आठ सोप का कोड है और नौ इज का कोड है, तो अब जो बच जाएगा उसको हम लोग कह देंगे कि वो टेस्टी का कोड है। लेकिन ये तरीका थोड़ा लेंदी हो जाएगा, समय आपका ज्यादा लगेगा। तो सबसे आसान तरीका मैंने बनाया है अपने आपके लिए। टेस्टी यहाँ पर अकेला है तो आठ नौ पांच में से भी कोई अंक ऐसा होगा जो अकेला होगा, यानी कि सिर्फ यही होगा। तो चेक करिए, आठ अकेला है, चार एक पांच एक आठ, यानी आठ यहां पर है, यानी आठ अकेला नहीं है। अब नौ को चेक करिए, नौ अकेला है, यहां भी नहीं है, कहीं नौ नहीं है, यानी कि नौ ही अकेला है, यानी इसका कोड नौ ही हो गया। वैसे पांच को चेक करें तो पांच अकेला नहीं, क्योंकि यहां पर है, आठ यहां पर था और पांच यहां पर था, लेकिन नौ कहीं नहीं है। यानी जिस तरीके से इधर टेस्टी अकेला, उसी तरीके से यहां पर नौ अकेला है, यानी कि जो अकेला इधर है उसके विपरीत में अकेला इधर होगा, यानी अकेले का कोड अकेला, टेस्टी का कोड नौ हो जाएगा, जो कि विकल्प सी में है। कारण और प्रभाव, ये भी टॉपिक ऐसा है जो काफी लोगों को परेशान किया, लेकिन मैंने इस पर भी वीडियो बनाया है, आप उस वीडियो को देख लेंगे तो बहुत ही आसान है। यहाँ पे मैं साठ में आपको बता दे रहा हूं, सॉल्व कर दे रहा हूं, बता क्या दे रहा हूं। इसमें आपको बताना है कि कारण कौन है और प्रभाव कौन है। जैसे मैं दौड़ रहा हूं और मैं गिर के मुझे चोट लग जाए तो मैं कहूंगा कि कारण क्या था, दौड़ना, उसका प्रभाव क्या पड़ा, मुझे चोट लगना। तो वैसे ही आपको पता करना है कि कारण कौन है, प्रभाव कौन है। तो देखिए, कई स्कूलों में सभी कक्षाओं के लिए कंप्यूटर शिक्षा को अनिवार्य, कंप्यूटर शिक्षा को अनिवार्य, यही मेन निचोड़, यही कंप्यूटर शिक्षा को अनिवार्य कर दिया गया है। वर्तमान में नौकरी बाजार में कंप्यूटर शिक्षित नौकरी में, नौकरी मार्केट में नौकरी पाने के लिए कंप्यूटर शिक्षित श्रम शक्ति की प्राथमिकता को प्राथमिकता मिलती है।
यानी कि मार्केट में जो कंप्यूटर शिक्षित है उसको प्राथमिकता मिलती है। यानी कहने का मतलब यह है, पहले में यह कह रहा है कि कंप्यूटर शिक्षा अनिवार्य कर दिया गया, दूसरे में यह कहा जा रहा है कि कंप्यूटर जो शिक्षित हैं उनको नौकरी जल्दी मिल जा रही है। तो ये बताइए, कंप्यूटर शिक्षा को जब अगर जैसे हम कोई चीज को अनिवार्य कर देते हैं, जैसे हम कह देते हैं कि आज के बाद आपको कन्नड़ सीखना अनिवार्य होगा, तो क्या मेरे अनिवार्य कर देने से कन्नड़ शिक्षा की डिमांड मार्केट में बढ़ जाएगी? नहीं बढ़ेगी। जब मार्केट में डिमांड बढ़ती है तब उसके हिसाब से उस चीज को अनिवार्य किया जाता है। यानी कि ये कारण है, यानी कंप्यूटर शिक्षित व्यक्तियों को नौकरी मिल जाती है जल्दी, यही कारण है कि सभी स्कूलों में कंप्यूटर शिक्षा को अनिवार्य बना दिया गया है। यानी ये क्या है कारण? कारण क्या है कि कंप्यूटर शिक्षित व्यक्तियों को नौकरी जल्दी मिल जा रही है, मार्केट अच्छा है, यही कारण है कि सभी स्कूलों में, यही कारण है, इसी कारण से यह परिणाम सामने आया है कि सभी स्कूलों में कंप्यूटर शिक्षा को अनिवार्य कर दिया गया। यानी ये कारण है, ये परिणाम है, यानी दूसरा वाला कारण है। उत्तर दो दीजिए यदि कथन दो कारण हो तो कथन दो कारण है और कथन एक क्या है, परिणाम है, यानी हमारा आंसर हो जाएगा दो। अब देखिए न्याय वाक्य से संबंधित प्रश्न है। कुछ कागज पुस्तक है, मैंने बताया था जो ही कुछ बोले आपको ऐसा चित्र बना लेना है, एक में एक शब्द और दूसरे में दूसरा शब्द लिख लेना है। बहुत ज्यादा समय नहीं लगता है, कहने की बातें हैं कि लंबा समय लगता है इस वेन डायग्राम में। सभी पुस्तकें छड़ है, तो सभी पुस्तकों को घेर लीजिए छड़ से। अब निष्कर्ष चेक करते हैं, सभी कलमें छड़, किसकी किसकी बात कर रहा है, कलम की छड़ की। तो कलम छड़ में देखिए इतना, ये कलम है, ये छड़ है। ध्यान से जिस दो शब्दों की बात करें सिर्फ उसी वृत्त के किनारे किनारे आप चेक करिए, ऐसे ऐसे कल्पना द्वारा, मेरे द्वारा, मेरी तरफ पेन नहीं चला सकते, लेकिन कल्पना से अपने निगाहों से ऐसे ऐसे सोचिए तो समझ में आ जाएगा कि इतना जो भाग है ये कॉमन है। और ऐसा वाला चित्र क्या बनाता है निष्कर्ष, कुछ हाँ कुछ हाँ। ये क्या बोल रहा है, सभी, जबकि निष्कर्ष निकल सकता है केवल कुछ कुछ वाला, यानी ये गलत है, क्योंकि सभी तभी निकलेगा जब ऐसा निष्कर्ष चित्र रहेगा। कुछ कलम छड़ है, किसकी बात कर रहा है, कलम की छड़ की, तो सही बात है, कुछ कलम छड़ है ये सही है। कुछ पुस्तकें कलम है, तो पुस्तक कलम का इतना भाग, इतना देखिए ये कलम है, ये पुस्तक है, यानी इतना भाग जो है ये इतना भाग कॉमन है, यानी ये भी सही है। सभी छड़े कलम है, तो छड़ की बात करा और कलम की, तो छड़ और कलम में कुछ कुछ वाला रिश्ता है, सभी वाला नहीं है, यानी ये भी गलत है, यानी केवल दूसरा और तीसरा सही है, यानी हमारा आंसर हो गया ए, केवल दूसरा और तीसरा तर्कसंगत रूप से सही निकलते हैं, आंसर हो गया ए। तो दोस्तों आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इसे अपने दोस्तों में, व्हाट्सएप ग्रुप में, फेसबुक पर शेयर कर दीजिएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि आपकी परीक्षा तक ऐसे ही टाइम बम वाले वीडियो मैं बनाता रहूंगा। धन्यवाद दोस्तों।